Happy birthday to you.
नमस्कार, जय श्री कृष्णा, श्री राधे। बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं आप ज्योतिष दिशा सत्य की राह, और आज दिनांक 28 जुलाई को पैदा हुए समस्त मित्रों को बहुत सारी शुभकामनाएं, बहुत सारी बधाइयाँ। आपका जन्मदिन खूब शुभ हो, आप स्वस्थ रहें, आप प्रसन्न रहें, आप खूब बड़ों का आशीर्वाद लें, अपने जीवन में शुभता को प्राप्त करें, ऐसी हम ईश्वर से प्रार्थना करते हैं। आज आपका जन्मदिन है और आने वाले पूरे वर्ष के विषय में आपको हम जानकारी देने जा रहे हैं। बताएंगे हम आपकी शिक्षा कैसी रहेगी अगर आप 28 जुलाई को पैदा हुए हैं। बताएंगे हम आप किस प्रकार से अपना व्यापार फैलाएंगे, अपनी नौकरी करेंगे, घर परिवार में कैसे रहेंगे, आपकी मैरिड लाइफ और Love Life का क्या प्रभाव पड़ने जा रहा है आज दिनांक 28 जुलाई से 27 जुलाई 2019 तक का पूरा एक समरी, सारांश, निचोड़। सूर्य बुध राहु कर्क राशि में, शुक्र सिंह राशि में, बृहस्पति तुला में, शनि धनु में और चंद्र मंगल केतु मकर राशि में रहेंगे। आज जब सुबह का सूर्योदय हुआ, यही ग्रह मिलेंगे और बना देंगे आपके पूरे आने वाले एक वर्ष के हाल के बारे में। आइए सबसे पहले अब हम बताते हैं आपकी शिक्षा कैसी रहेगी। अगर आप आज दिनांक 28 जुलाई को जन्मदिन सेलिब्रेट कर रहे हैं तो आप याद रखिए कि आपकी शिक्षा बहुत उन्नतशील होने जा रही है। शिक्षा में जितनी भी रुकावटें थीं, जितनी भी परेशानियां थीं, जितनी भी दुश्वारियां थीं, वो सब दूर हो जाएंगी। बहुत अलग तरह का प्रभाव आप प्राप्त करेंगे। मन खूब रमेगा शिक्षा में। अगर कोई परिवर्तन के लिए विचार किए थे तो सितंबर से बेहतरीन महीना नहीं आएगा। 6 सितंबर को शनिदेव मार्गी होंगे, उसके बाद आप परिवर्तन कर लीजिएगा। कुछ विचार किया था अलग तरह से कुछ करने का, तो उसके लिए भी समय बिल्कुल अनुकूल चल रहा है, आप कर भी सकते हैं, दिक्कत नहीं आएगी।
व्यापार, अक्टूबर नवंबर में व्यापार बदल सकते हैं। किसी अन्य को भी व्यापार में आप प्रवेश करा सकते हैं। अगर आप 28 जुलाई को पैदा हुए हैं और खान पान का व्यवसाय करते हैं तो आपके लिए समय और ज़्यादा अनुकूल है। अगर लोहे से संबंधित व्यापार करते हैं आप तो थोड़ा सा उसमें दिक्कत आ सकती है, हो सकता है व्यापार आपका रुक जाए। कर्ज की स्थिति भी पैदा हो रही है। अक्टूबर से जनवरी तक का समय व्यापार में कर्ज लेने की नौबत का समय है। धन की किल्लत मार्च के बाद दूर हो जाएगी, व्यापार आपका स्मूथ चलेगा मार्च के बाद। प्राइवेट सेक्टर, हर रुकावट अपने आप दूर कर लेंगे आप। नौकरी में आपका दबदबा बना रहेगा। अगस्त सितंबर में बॉस के साथ कहीं बाहर घूमने टहलने जा सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर में जो भी दिक्कत थी उन समस्त दिक्कतों से आप बाहर आएंगे। प्राइवेट सेक्टर में नौकरी में परिवर्तन फरवरी महीने से आप कर सकते हैं, वो आपके लिए ठीक रहेगा। सरकारी नौकरी, घूस लेते हुए पकड़े जा सकते हैं। संवेदनशील पदों वाले सरकारी मुलाजिम जो 28 जुलाई को पैदा हुए हैं, सावधान रहें, आपकी नौकरी छूट सकती है। अक्टूबर नवंबर महीना तो सावधानी रखें आप 22 नवंबर तक। सरकारी नौकरी वालों के लिए स्थानांतरण जनवरी मिड के बाद, 15-20 जनवरी के बाद संभव है। अगर आप 28 जुलाई को पैदा हुए हैं और गवर्नमेंट जॉब करते हैं तो थोड़ा सा अपने बॉस के साथ बनाकर रखने की आवश्यकता है। मैरिड लाइफ, मैरिड लाइफ की स्थिति भी बहुत सकारात्मक नहीं दिखाई दे रही है। दाम्पत्य जीवन में हस्तक्षेप खूब सारे होंगे। अगस्त महीने में बहुत उठापटक होगा। पिता के साथ भी दाम्पत्य जीवन को लेकर टकराव की स्थिति आ सकती है।
पति पत्नी भी आपसी तालमेल बना पाने में थोड़े से अक्षम रहेंगे। सितंबर नवंबर के बीच का समय सेपरेट तक हो जाने का समय दिखाई दे रहा है, तो बहुत ध्यान से अपना दाम्पत्य जीवन लेकर चलें। आगे लव लाइफ की बात करते हैं अगर, तो पंचम भाव का स्वामी मंगल चंद्रमा के साथ बैठा है, तो प्रेम संबंधों में शक के साथ भी रिश्ता बना रहेगा। महालक्ष्मी योग बन रहा है, पंचमेश और लग्नेश की युति है सप्तम भाव में, तो 110% दाम्पत्य जीवन आपका आपकी प्रेमी या प्रेमिका के साथ शुरू हो ही जाएगा। धन्यवाद। ब्लड से संबंधित दिक्कत, सरदर्दी, माइग्रेन की दिक्कत, कुछ विशेष रुकावटें, कुछ विशेष दिक्कतें, कुछ विशेष परेशानियां आपको परेशान कर सकती हैं, आपको उलझा सकती हैं। स्वास्थ्य को लेकर के जितनी सावधानी आप बरतेंगे उतना ही आपके लिए ठीक रहेगा। उपाय क्या करें? 3 शनिवार लगातार 3 लोगों को खाना खिलाइए और 3 पीपल के पौधे आप अपने हाथ से लगवा दीजिएगा। अगर बच्चा आपका है जो 28 जुलाई को पैदा हुए हैं तो आप बड़ों को ये काम कर देना चाहिए। आज जिनकी शादी की सालगिरह है अर्थात मैरिज एनिवर्सरी है, उनके लिए 3 शनिवार लगातार ज़रूरतमंदों को दवा का दान पति पत्नी मिलकर करें और यही उपाय आप कभी भी ये कार्यक्रम देखते हैं तो उसके बाद कर सकते हैं। धन्यवाद आप सबका इस प्यार के लिए। इंदौर, बम्बई वगैरह के हर जगह के अपॉइंटमेंट धुआंधार चल रहे हैं, 8-8 10-10 दिन का वेटिंग चल रहा है, तो आप लोग थोड़ा सा मैनेज कर लीजिएगा। अगर आप कहीं से भी हमें पसंद करने लग गए हैं तो एक बार हमारे सामने भी आने की कोशिश करें, शायद और अच्छा लगेगा। धन्यवाद आप सबके इस प्यार के लिए। ये प्यार यूँ ही बनाए रखिएगा और गुनगुनाते रहिएगा, देखते रहिएगा नक्षत्र 27। नमस्कार, श्री राधे। के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिए।